दिव्या अग्रवाल एक फ़नी सा इंसिडेंट बताती हैं जी हाँ आपको बता देद बिग बस OTT से एक अंसी न देखा वीडियो सामने आया है जहां दिव्या अग्रवाल एक फ़नी इंसिडेंट बताती हैं अपने फ्रेंज के बारे में तो चलिए हम आपको भी बताती हैं कि आखिर हुआ क्या था तो दोस्तो दरसल दिव्या अपनी एक रूमेज के बारे में बताती हैं जो की हाफ इचैलियन और हाफ पाकिस्तानी होती हैं दरसल वो दिव्या को एक बार कॉल करती हैं और उनको बुलाती हैं मैट्रो स्टेशन पे दरसल होता ये है कि जो उनकी दोस्त हैं उनके पास मैट्रो के दो काज होती हैं गोल्ड और सिल्वर लेकिन वो हमेशा पंच करवाती है सिलवर काड़ और वो बैठती गोल्ड में है लेकिन वैसे तो वो पक्री नहीं जाती थी लेकिन एक बार की बात है जब कॉपने मशीन से उनकी चेकिंग की तो उनके काड़ का पता चल गया जी हाँ और जो उनका गोल्ड कार्ड वो दिखाती थी वो भी पता चल गया एक्चुली जब कॉप ने मशीन लाया और उनके कार्ड की चेकिंग की तो उनको पता चला कि इन्होंने छे महीने से इसमें पैसे नहीं डाले और उनका जो बैलन्स है वो माइनस में चला जाता है जी हाँ और जब वो ये इंसिदेंट बताती है उसके बाद दिव्या ये भी कहती है कि वो मेट्रो स्टेशन जाती है जिसके बाद वो कॉप को कन्वेंस करने की कोशिश करती है और कहती है कि ये मेरी सिस्टर है जिसके बाद कॉप कहती है कि इन्होंने मुझे हिंदी में काफी मा बहन की गालिया दी है और इस तरीके से दिज़्वया जाती है और किसी तरीके से कॉप को कन्विंस करती है पर अपटी फ्रेंड को बचाती है और ये इंसिडेंट सुनके लोगों को काफी मसा आता है वो इस इंसिडेंट से काफी एंटर्टेन भी होती है बिग बॉस OTT से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों को पाने के लिए पने रही हमारे चैनल के साथ